हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं जियो कंपनी की तरफ से निकल के आई है जॉब वैकेंसी। अगर आप भी जियो कंपनी में जॉब करना चाहते हो, पार्ट टाइम वर्क करना चाहते हो, work from home करना चाहते हो, तो जियो की तरफ से निकल के आई है जॉब वैकेंसी, जहां पे आप अप्लाई करके जियो कंपनी में जॉब कर सकते हो। तो कैसे आपको अप्लाई करना है, जियो कंपनी में क्या जॉब करना होता है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो का अंत तक जरूर देखें। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे हमें अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है और काम क्या करना होता है और हमें सैलरी कितने मिलने वाली है जियो कंपनी में, और ये work from home में आप अपने घर से इस जॉब को कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे हमें अप्लाई करना है और क्या काम करना होता है। सो गाइज, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करोगे आपके सामने जियो की करियर वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। आप जैसे ही स्क्रॉल करते हो तो आपको यहाँ पे बहुत सारे जॉब दिख रहे होंगे, लेकिन हमें यहाँ पे और थोड़ा स्क्रॉल करना है और यहाँ पे हमें फ्रीलांसिंग वाले जॉब पर क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रीलांसर पे अभी 108 जॉब ओपनिंग है। तो यहाँ पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ, सो गाइज यहाँ पे हमारा फ्रीलांसिंग वाला जॉब पेज ओपन हो चुका है। हम थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको लिख के आ रहा है फ्रेंड्स, आप अगर स्टूडेंट हो, सेल्फ एम्प्लॉय हो या आप एक होम मेकर हो, अगर आप घर पर हो तो इस जॉब के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे आपको क्या काम करना होता है मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज आपको यहाँ पे कस्टमर के कॉल को रिसीव करके उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। तो आप सोच रहे होंगे कि कौन-कौन से प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना होगा। तो गाइज यहाँ पे आपको लिख के आ रहा है कि यहाँ पे आपको जो है 1 से 2 वीक का आपको यहाँ पे ट्रेनिंग मिलता है। उस ट्रेनिंग के दौरान आपको बताया जाता है कि आपको कस्टमर के कौन-कौन से प्रॉब्लम को सॉल्व करना है और क्या काम करना होता है। जैसे ही आप इस जॉब के लिए अप्लाई करते हो, जॉब के बाद आपको 1 से 2 वीक के लिए ट्रेनिंग होता है। ट्रेनिंग के बाद आपको यहाँ पे जॉब करना होता है। ट्रेनिंग के दौरान आपको बता दिया जाता है कि आपको जॉब में क्या-क्या करना है। तो फ्रेंड्स आप इस जॉब को अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपके यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करके यहाँ पे आपको शो एंट्री वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इस, इस पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आपको 25 वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा, जैसे कि यहाँ पे हमारा ज़्यादा रिजल्ट शो करेगा। तो गाइज आपको यहाँ पे चेक कर लेना होगा आपका लोकेशन क्या है। यहाँ पे आपको लोकेशन दिख रहा है पंजाब, पटना दिख रहा है, तो आपको यहाँ सर्च कर लेना होगा। जैसे यहाँ पे उत्तराखंड, आंध्र प्रदेश दिख रहा है, तो आप जिस लोकेशन से हैं तो आप उस लोकेशन को चूज कर लेना होगा। जैसे मैं यहाँ पे उत्तराखंड चूज करता हूँ तो आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको जॉब के पूरा डिटेल्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा।
आपको जॉब को अप्लाई कैसे करना है, क्या क्या काम करना होता है और कौन अप्लाई कर सकता है। अगर आप टेंथ ट्वेल्व पास हो तो भी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो कि नहीं। यहाँ पे आपको जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी दिख रही है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो इस जॉब को कौन कौन कर सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एजुकेशन रिक्वायरमेंट मांग रहा है। अगर आप टेंथ ट्वेल्व पास हो तो इस जॉब के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट मांग रहा है। अगर आप फ्रेशर हो तो भी इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। और आपको यहाँ पे दिख रहा है कि आपको कौन कौन सी स्किल आनी चाहिए, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। Basic knowledge of reading and writing, आपको पढ़ना आना चाहिए और थोड़ा सा लिखना आना चाहिए, बेसिक भी होगा चलेगा। इसके बाद आपके पास स्मार्टफोन यूजिंग, आपको स्मार्टफोन चलाना आना चाहिए। इसके बाद स्पीक्स लोकल लैंग्वेज, आपको जो भी लोकल लैंग्वेज आपका आता है, आप जहाँ पर हो वो आपका लैंग्वेज आना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे sale and customer handling skill, आपको कस्टमर को हैंडलिंग करना आना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे लोकेशन देख सकते हो, आपको किस लोकेशन पे आपको दिख रहा है, तो आप इस लोकेशन से हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना होगा। जैसे हम अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं तो गाइज आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पे न्यू यूजर पे क्लिक करके यहाँ पे अकाउंट बना सकते हो। अकाउंट जैसे आप न्यू यूजर पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम डाल देना होगा, लास्ट नेम डाल देना होगा, डेट ऑफ बर्थ डाल देना होगा। आपको यहाँ पे अपना कंट्री चूज़ कर लेना होगा और यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना होगा जियो का। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे captcha कोड फिल कर लेना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म कर देना होगा। जैसे आप कंफर्म कर देते हो आपको अकाउंट यहाँ पे बन जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना होगा। जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करना होगा। यहाँ पे आपको अबाउट और सेल्फ, आपको अपने बारे में लिखना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपका यहाँ पे पहले से ही मेंशन होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना जेंडर डाल देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे वर्क करेंट लोकेशन डालना होगा, आप कहाँ से काम करना चाहते हो। यहाँ पे आपको अपना कंट्री डाल देना होगा, स्टेट डाल देना होगा, सिटी डाल देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपलोड और रिज्यूमे, आपको यहाँ पे अपना रिज्यूमे को अपलोड करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एड्रेस डालना होगा। तो गाइज आप यहाँ पे अपना एड्रेस डाल लीजिए, लैंडमार्क डाल लीजिए, आप किस कंट्री से, यहाँ पे आपको कंट्री चूज़ कर लेना होगा। यहाँ पे आपको स्टेट डाल देना होगा, यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट डाल देना होगा और आपको यहाँ पे सिटी डाल देना होगा। यहाँ पे आपको अपना पिन कोड नंबर डाल देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको परमानेंट एड्रेस डाल देना होगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे टिक कर देना होगा कॉपी फ्रॉम प्रेजेंट एड्रेस, तो दोनों सेम हो जाएगा।
इसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपना नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप जैसे ही फिर से नेक्स्ट करते हो तो आपके सामने एक और पेज ओपन होता है। यहाँ पे आपको टोटल एक्सपीरियंस डालना होगा। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं तो आप यहाँ पे जीरो लिख सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे टोटल एक्सपीरियंस मंथ, अगर आपको मंथ में कोई एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो। अगर आपको जीरो मंथ एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे जीरो डाल सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे स्किल डालना होगा। मैक्सिमम आप यहाँ पे फाइव स्किल डाल सकते हो। तो आपको यहाँ पे अपना स्किल को चूज़ कर लेना होगा, आपको कौन कौन सी स्किल आता है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना एजुकेशन लेवल डालना होगा, आप कितना पढ़े हो यहाँ पे। इसके बाद आपको आधार कार्ड नंबर डाल देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपके आधार कार्ड पे क्या नाम है, आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड पे नाम डाल देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटरेस्ट ग्रुप, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो आप किस ग्रुप से हो। आपको इस वाले ऑप्शन में फिल करना होगा। अगर आप ट्रेवल ज़्यादा करते हो तो आपको यहाँ पे परसेंटेज में फिल करना होगा कि आप कितने परसेंट ट्रेवल करते हो। तो यहाँ पे मैं दस परसेंट डाल देता हूँ क्योंकि मैं ज़्यादा ट्रेवल नहीं करता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे भरना है। अगर आप अलग अलग जगह पे ट्रेवल करते हो तो आपको यहाँ पे यस कर देना होगा। एक ही जगह पे ट्रेवल करते हो तो आपको यहाँ पे नो कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं नो कर देता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करते हो आपका जॉब यहाँ पे अप्लाई हो जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको वेट करना होगा। इसके बाद आपका जैसे ही सिलेक्शन होता है तो जियो की तरफ से मेल आता है आपकी ईमेल आईडी पे। इसके बाद आगे के प्रोसेस आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप जियो में अप्लाई कर सकते हो। तो फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहाँ से आप जियो में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल होती है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल होती है तो मेक श्योर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट।